सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to entgurgaon.com. I am Dr. Manish Prakash, Senior ENT Consultant at Mayom Hospital Gurgaon. आज हम आप लोगों से एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बातचीत करेंगे जिसे कहते हैं Barotrauma. Barotrauma माने के प्रेशर चेंज होने के वजह से कान में दबाव होना, कान में blockage होना एवं कान में दर्द होना। अक्सर दोस्तों हम देखते हैं कि जब हम हवाई यात्रा पे जाते हैं, जब एरोप्लेन नीचे से ऊपर की तरफ जाता है या ऊपर से नीचे की तरफ आना शुरू होता है, या फिर हम पहाड़ पे ऊपर से नीचे आते हैं या किसी हाई स्पीड लिफ्ट में हम ऊपर से नीचे आते हैं, तो हम कानों में दबाव महसूस करते हैं। ये कानों में दबाव जो होता है हवा के प्रेशर के चेंज होने के वजह से होता है। इसके साथ साथ हमारे कान के अंदर मिडिल ईयर में भी हवा का प्रेशर होता है जो बाहर के एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होना चाहिए। और इस प्रेशर को बैलेंस करने के लिए हमारे बॉडी में एक ट्यूब होती है जिसको हम यूस्टेशियन ट्यूब कहते हैं, जो कि हमारे नाक और कान के बीच में होती है। इसका मेन काम होता है कान के अंदर के प्रेशर को बाहर के एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर रखना, जिससे हमारा कान का पर्दा आराम से हिल सके और पूरा वाइब्रेशन सुनाई का हमारे कान के अंदर जा सके। अगर ये ट्यूब सूजी हुई होती है या blockage होती है या बनावटी तौर पे पतली होती है तो कई बार ये अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर पाती है, जिसके वजह से जब भी प्रेशर चेंज होता है तो कान में हम दबाव महसूस करते हैं। और कई बार ये दबाव इतना हो सकता है कि दर्द हो बहुत ज़्यादा, कान के अंदर ब्लीडिंग हो जाए और कान का पर्दा भी अगर कमज़ोर हो तो फट सकता है। तो आइए जानते हैं दोस्त, ऐसे मरीज़ों को जो इस तरह की परेशानी से सफ़र करते हैं उनको हम क्या treatment कर सकते हैं। जब भी हमारे पास ऐसा कोई पेशेंट आता है जो बताता है कि हवाई यात्रा करने में कानों में दर्द होता है और प्रेशर बनता है, हम उसका कान का चेकअप करते हैं, उसके कान के पर्दे की पोजीशन को चेक करते हैं, उसके नाक का चेकअप करते हैं, नाक में कोई रुकावट तो नहीं है इस चीज़ को रूल आउट करते हैं। हियरिंग का टेस्ट होता है जिसे ऑडियोमेट्री कहते हैं और कान के अंदर के प्रेशर का टेस्ट होता है जिसे इम्पीडेंस कहते हैं, इसको करते हैं। कई बार हम साथ में नाक का कोई एक्सरे या फिर सीटी स्कैन भी करते हैं। इससे हमें उस ट्यूब के ऊपर कोई दबाव तो नहीं है, कोई रास्ते में blockage तो नहीं है, इसका अंदाज़ा मिल जाता है। अगर कोई blockage निकलता है और वो ट्यूब अगर पूरे तरीके से काम नहीं कर पाती है तो उसके लिए हम आगे treatment की सलाह देते हैं। Mayom Hospital में इस तरह की परेशानी को ठीक करने के लिए हमारे पास बहुत ही लेटेस्ट treatment अवेलेबल है, जिसको हम यूस्टेशियन ट्यूबोप्लास्टी के नाम से जानते हैं। इस नए तरह की टेक्नोलॉजी में हम नाक में दूरबीन के ज़रिए एक कैथेटर डालते हैं और उसके ज़रिए एक बलून डालते हैं यूस्टेशियन ट्यूब के अंदर। जब ये ट्यूब जब ये बलून यूस्टेशियन ट्यूब के अंदर होता है, इसको हम लोग 12 एटमॉस्फेरिक प्रेशर से प्रेशर से फुला देते हैं, जिसके वजह से ट्यूब खुल के खिंच के चौड़ी हो जाती है। इसके होने के पश्चात जब भी पेशेंट हवाई यात्रा करता है या ऐसा कोई प्रेशर चेंज होता है तो इस ट्यूब के ज़रिए, जिसका आकार थोड़ा बड़ा हो चुका होता है, उसके तरफ हवा आराम से पास हो जाती है और पेशेंट को कान में blockage एवं दर्द का एहसास बहुत कम होता है। कई बार ऐसे पेशेंट्स को हवाई यात्रा करना बहुत दुखदाई होता है। इस तरह के प्रोसीजर को करने के बाद काफ़ी पेशेंट्स, ज़्यादातर पेशेंट्स खुश रहते हैं एवं उनको कुछ precautions लेने की ज़रूरत पड़ती है।